हमिरपुर जिला में रेड क्रॉस साइटी के चालक क्रिशन ठाकुर ने मिसाल पेश की है और पिछले डेड़ साल से क्रोना महमारी के दौरान अपनी सेवाएं दिन राद देते आ रहे हैं क्रोना की दूसरी लहर के दोरान भी क्रिशन ठाकुर की सेवाएं जिला प्रशाषन ने बढ़ाते हुए शबों को कोबिड अस्वाल से शम्शान घार पहुंचाने का काम सौंपा है जिसे क्रिशन ठाकुर बखूबी निभा रहे हैं। अपने परिवार बच्चों की चिंता छोड़कर क्रिशन कुमार ने अब तक 60 से जादा क्रोना संक्रम्न से हुई मौतों के शबों को लोगों के घरों के लावा शम्शान घार तक पहुंचाया है और कई वार अंतिम संसकार में भी एहंभूम का निभाई है। क्रिशन कुमार को आज तक ना तो प्रशस्टी पत्र मिला है और ना ही क्रोना युद्धा के तौर पर नवाजा गया है जिसे क्रिशन ठाकुर को मन में इसके लिए मलाल भी है। करकारी नौकरी दी जाए उन्होंने कहा कि क्रोना महमारी से डर्ना नहीं चाहिए और डट कर इसका मुकावला करना चाहिए। मेडिकल कॉलिट मंडी से लानी पड़ती है टांडा से लानी पड़ती है। कि चला है। सरकार से क्या माँ करते हैं। सरकार से तो यह है कि बीसाल होगे मुझे रट कॉस में। आज तक पकी नौकरी भी नहीं हुई। परिवार बड़ा है। तो मैं तो यह ही चाहता हूँ कि मुझे पकी नौकरी दी जाया। मैं तो यह ही कहूँगा जैसे बीस साल होगे मुझे नौकरी पे रट कॉस साइटी में। तो बीस सालों में मैंने इतनी तो साठ के करीब तो डेड़ बोडी पहुंचा दी संसान घाट पे। तो उनके दाश अंसकार में भी भाग लिया। तो लोगों को तो डशे डॉक्टर नर्शी है सब को बोलते हैं कि करोना युद्धा है तो आज तक तो हमें मैं तो ड्राइवर हूं रेट कॉस में मुझे तो किसी ने युद्धा नहीं बोला ना तो कोई परसुदी पत्तर दिया है। तो मैं यही जाता हूँ कि मुझे सर्गाई नौकरी दी जाए और जिससे मेरा परिवार का जो पालन पोजिशन जो वो सही तरीकिय से हो। आप लोगों को क्या संदेश देना चाहिए। अब शब बाहन में तबदील कर दिया था और अब तक 60 क्रोना के ग्रास बने हुई शबं को घरं तक पहुंचाने का काम भी चालक के द्वरा किया जा चुका है। इसर जब से क्रोना कार शुरू हो है जब से क्रोना आया हो है तब से इसमें क्रोना में ड्यूटी दे रहे हैं। जब इन्होंने वहां पे कॉरंटीन सेंटर बनाया था वहां पे इन्होंने 24 आर्ज 9 महीं ने कम से हम ड्यूटी दी है। उसके बाद जो हमारी एंबुलेंस है तो पहले तो ये पेशेंट के लिए थी। फिर जब क्रोना की बज़ा से इन्होंने जो एंबुलेंस है उसको शाह बाहन में तब्दील किया। तो अब भी मेरे ख्याल से 60 अब बव इन्होंने डाड़ बॉडी जो नेर चौक से और आर्की एजम सिहा मिर्पूल से वहां से भी इन्होंने घर घर तक पहुंचाई हैं। और लोगों का काफी सहयोग दिया है। और मतलब मैं काफी स्राहना करती हूँ कि इन्होंने रात दिन कुछ नहीं देखा। 24 आर्ज इन्होंने अपना काम बड़ी बखूब भी निभाया है। इसलिए हम क्या बोल सकते हैं वह एप्रिशेट करते हैं इनको बहुत अच्छा बहुत अच्छा काम कर रहे हैं। वहीं स्थानी निवासी सुदर्शन पत्याल और क्रिशन सिंग ने बताया कि पिछले 18 सालों से क्रिशन कुमार Red Cross Society में सेवाइं दे रहे हैं और क्रोना काल में शबों को पहँचाने के लिए ड्यूटी को निभा रहे हैं। उन्होंने कहा कि आज के समय में क्रोना होने पर समाज और परिवार के लोग भी किनारा कर रहे हैं। तो ऐसे में क्रिशन कुमार कभी टांड़ा तो कभी नेर चौक से डेड बोडी लेकर आते हैं। उन्होंने कहा कि सरकार को क्रोना युद्धा के तौर पर सम्मानित किया जाना चाहिए और सरकारी नौकली भी दी जाने चाहिए। इसके अंदर जो महामारी करोना वाइरस की जो महामारी फैली हुई है। इसमें जो करोना पॉस्टिव कि किसी की डेथ हो जाती है। तो सरकार और परशाशन ने ये हमारे ड्राइवर सिरी क्रिशन जी के ड्यूटी लगाई है डेड़ बोडियों को ले जाने के और छोडने की। कहां इनको जलाना है। समाच जो है वो नफरत कर रहा है। गाउं के लोग कहते हैं कि जलाना हम नहीं आएंगे जलाने तो परशाशन और सरकार इनको खुद जला रही है। तो जैसे डेड़ बोडी कांगडा टंडा मेडिकल कॉलेज से लानी है। या नेर चौक मेडिकल कॉलेज से लानी है। कब खाना खाते हैं, कब नहाते हैं, कब सोते हैं, कोई पता नहीं। तो मैं तो चाहता हूं कि ऐसे ये तो सब देश के सबसे बड़े करोना योद्धाओं मेंसे इनको समानित करना चाहिए। और सरकार से मैं यह अपील करता हूँ कि इनको पक्की नौकरी दी जाए और इनका भीमा किया जाए अगर कल को यह करोना पॉस्टिव हो जाते हैं, अगर इस महामारी की चपेट में आ जाते हैं, तो इनके पूरे परिवार की सरकार की तरफ से पूरी इनको सुविदायाँ पर इस वाक्त करोना चला हुआ है, तो जितने भी डाड़बोडी हैं, ये विचारे कभी नेरचॉंग से ला रहे हैं, कभी टंडा मेडिकल अक्रोजी से ला रहे हैं, कभी हमेरपुर से उनको पहुंचा रहे हैं, संसान घाट में, लोग नफरत कर रहे हैं, गौवों के लोग खस्त करता हूँ, कि इनको सरकारी नावकरी में ले, और इनका भीमा किये जाए, इनके बाल बच्चों का पालन प्रोशन के लिए सरकारी नावकरी जवाब बहुत जिरूरी है, इसलोग गौरतलाबे की चालक क्रिशन ठाकूर क्रोना काल में हैं, हो रही, मिर्तियों पर पहुचा रहे हैं और निनतर क्रोना काल में उनका ये काम अभी भी जारी है